नमस्कार मेरा नाम डॉक्टर शिप्रा कुणर है और मैं मनिपाल हॉस्पिरल खराडी पुने में काम कर रही हूँ आज हम मेंसेज में साफ सफाई या हाईजीन कैसे मेंटेन करें उस पर बात करेंगे 28 मैं मेंस्ट्रल हाईजीन डे मनाया जाता है इसलिए आज हम मेंसेज की साफ सफाई पर बात करेंगे जब भी मेंसेज का ख्याल आता है या पीरेट्स का ख्याल आता है तो हमारे दिमाग में सैनिटरी पैड्स के बारे में ख्याल आता है तो sanitary pads बहुत असानी से available हैं बस इनके साथ problem यहीं होती है कि एक synthetic coating होती है इसलिए इनको हर 3-4 घंटे पर आप change करें तो better है आज कल reusable cloth pads भी available हैं लेकिन इनके availability अच्छी नहीं है जैसे sanitary pads की है बट online आप इनको खरीच सकते हैं यह cloth pads reusable होते हैं इसलिए इनको wash करना या धोना पड़ता है लेकिन यह cotton के बने होते हैं तो इनके साथ जो किसी को synthetic से problem होती है वो problem नहीं आती है और साथ में यह environment और हमारी climate के लिए भी बहुत अच्छे हैं menstrual cups भी आज कल available हैं menstrual cups जो होते हैं तीन sizes में available होते हैं small, medium and large और इनको कैसे बजाइना में insert किया जाए इसकी technique या विधी भी इनके साथ लिखी हुई होती है इनको generally fold करके बजाइना में insert करा जाता है और फिर जब निकालते वक्त इनको हलका सा press करके तब पे हलका सा pressure तेके इनको निकाला जा सकता है इसकी capacity 10-15 ml होती है blood collect करने की और फिर जब around 5-6 hours के बाद इनको change करे change क्या मतलब इनको निकाले और धो के इनको reuse किया जा सकता है इनको किसी आपको किसी antiseptic solution में नहीं रखना बस इनको अच्छे से wash करके और dry करके आप reuse कर सकते हो फिर आते हैं tampons जो की काफी use किया जाते हैं tampons भी vagina में insert किया जा सकते हैं और इनके साथ भी यही है कि बहुत लंबे time तक इनको vagina में नहीं रहना देना चाहिए हमें 4-6 hours के बाद tampons को change कर लेना चाहिए तो यह तो थी products जो आप minces में अपने use कर सकते हैं और साथ में जब भी आप pad या फिर tampon चेंज करें तो इस बात का ख्याल रखें कि आप अपने hand wash ज़रूर करें blood जो होता है एक बहुत अच्छा medium होता है bacteria के growth का तो जब भी भी blood handle किया जाए तो उसको hand washing पे ज़्यादा focus किया जाए और साथ में जो प्रथाएं हैं जो practices होती है menses के साथ की मंदिर नहीं जाना है या कुछ छूना नहीं है इन सब पे भी आजकल इसके against भी बहुत बाते हो रहे हैं और मुझे लगता है हम लोग को आजकल working females हैं जिनको इन सब पे जादा focus नहीं करना चाहते हैं तो मैं आप सब से request करूंगी कि मेंसेज में हाईजीन कैसे maintain करें इस पे हम अपने साथ की सारी लेडिज को बताएं अपनी बच्चियों को बताएं और World Hygiene Day, Menstrual Hygiene Day मनाएं थैंक यू सो बच झाल में को दोवर जाओें